हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे Makhana ki sabzi जो खाने में बहुत टेस्टी लगती है। इसको हम बिल्कुल होटल स्टाइल में बनाएंगे। आप इसको खाएंगे Makhana ki sabzi को तो पनीर खाना भूल जाएंगे, इतनी टेस्टी हमारी Makhana ki sabzi बनकर रेडी होती है। ये देखिए कितनी टेस्टी और कितनी लाजवाब हमारी Makhana ki sabzi बनकर रेडी हुई है। ये खाने में भी बहुत टेस्टी लगती है और बहुत ही ईजिली झट से बनकर रेडी हो जाती है। ये देखिए हम आपको एक सर्व करके भी दिखा रहे हैं कितनी अच्छी बनकर रेडी हुई। इसको बनाने के लिए यहाँ पे हमने कुछ मखाने लिए हैं और दो प्याज लिए हैं, रफली चॉप कर लिया है, तीन हरी मिर्च, थोड़ी सी अदरक, तीन पीस लहसुन के और एक टमाटर। यहाँ पे हमने एक कढ़ाई ली है, उसमें हम टू स्पून घी ऐड करेंगे। घी को हम मेल्ट कर लेंगे। ऐसे वीडियो देखने के लिए चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं नए अपडेट पाने के लिए। और वीडियो को लाइक करना और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। अब इसमें हम मखाने डालेंगे। इसको हल्का सा हम रोस्ट कर लेंगे मखानों को लो टू हाई फ्लेम पे इसको हमें रोस्ट करना है। और वीडियो को पूरा देखिएगा बिना स्किप किए हुए, तभी आपकी सब्जी अच्छी बनकर रेडी होगी। ये सब्जी खाने में भी बहुत टेस्टी लगती है। आप इसको खाएंगे तो पनीर खाना भूल जाएंगे, बच्चे भी बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। अब हमारे मखाने रोस्ट हो चुके हैं, इनको हम बाहर निकाल लेंगे। अब कढ़ाई में हम हाफ किचन स्पून ऑयल डालेंगे और इसको अभी अच्छे से हम गरम कर लेंगे। ये देखिए अब हमारा ऑयल गरम हो चुका है। अब इसमें हम अदरक, लहसुन, प्याज, इन सभी को हम हल्का सा रोस्ट करेंगे। कंटिन्यू चलाते हुए हल्का सा इसको हम भून लेंगे। हल्का गुलाबी होने तक ही हमें इसको पकाना है। अब इसमें हम रफली चॉप किया हुआ टमाटर भी ऐड करेंगे। इसको भी हल्का सा हम पकाएंगे। टमाटर को भी हल्का सा ही हमें रोस्ट करना है, ज़्यादा अच्छे से हमें पकाना नहीं है। ये देखिए ऐसा ही हमें पकाना है। अब हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे, इसको ठंडा कर लेंगे और मिक्सी में ग्राइंड कर लेंगे हरी मिर्च के साथ। अब एक कढ़ाई में हम वन किचन स्पून ऑयल डालेंगे। इसको भी अच्छे से हमें गरम कर लेना है। ऑयल को गरम करना बहुत ही ज़रूरी होता है, वरना सब्ज़ी अच्छी नहीं बनती है। अब इसमें तीन से चार पिंच हींग, कुछ खड़े मसाले लेंगे, जीरा, चार से पाँच काली मिर्च, चार लौंग, एक बड़ी इलायची, दो छोटी इलायची, दो से तीन इलायची डालनी है। इनको चटका लेंगे। इनको चटकाने के बाद में हम ग्राइंड किया हुआ मसाला डाल देंगे। इसकी प्यूरी ऐड करनी है हमें प्याज टमाटर की। इसको अच्छे से हमें पका लेना है चलाते हुए। अब इसमें हम मसाले भी ऐड करेंगे। धनिया पाउडर दो चम्मच, हल्दी पाउडर एक छोटा चम्मच, लाल मिर्च पाउडर एक छोटा चम्मच। यहाँ पे हमने कश्मीरी लाल मिर्च का ऐड किया है, इससे कलर अच्छा आ जाता है इसलिए ऐड किया। इसको आप स्किप भी कर सकते हैं। अब इसमें हम नमक स्वाद अनुसार ऐड करेंगे। इसको भी चलाकर हम अच्छे से पकाएंगे। मसाले को हमें ग्रेवी को अच्छे से पका लेना है। जब तक ऑयल ना छोड़ दे तब तक हमें पकाते रहना है। ये देखिए मसाला हमारा पक रहा है, अब काफ़ी पक चुका है। अब इसमें हम आधा चम्मच गरम मसाला ऐड करेंगे। इसको भी हम चला लेंगे। अब इसमें हम वन स्पून इसमें हमने पाव भाजी मसाला ऐड किया है। इसकी जगह पे आप किचन किंग मसाला या मैगी मसाला इन सभी को भी ऐड कर सकते हो या आप स्किप भी कर सकते हैं। अब इसको हम अच्छे से चलाकर पका लेंगे। अब इसमें हम अब हमारा मसाला लमसम पक चुका है। अब इसमें हम फ्रेश क्रीम दो चम्मच ऐड करेंगे, जो हमारे नॉर्मल दूध से बन होती है उसको हमें ऐड करना है। इसको भी हम अच्छे से थोड़ा सा हमें पका लेना है। कंटिन्यू चलाते हुए हमें थोड़ा सा पका लेना है ताकि क्रीम का भी फ्लेवर अच्छा आ जाए। अब इसमें हम पानी ऐड करेंगे। हमने डेढ़ ग्लास पानी ऐड किया है। ग्रेवी बनाने के लिए आप इसको कम या ज़्यादा भी अपने हिसाब से कर सकते हैं। जैसी आपको ग्रेवी चाहिए वैसा आप इसमें पानी ऐड करें। इसको अच्छे से हमें बॉईल कर लेना है। ये देखिए बॉईल होने लगा है। अब इसमें हमने मखाने, थोड़े से मखाने हमने इसको थोड़ा सा ग्राइंड कर लिया था और ऐसे ही सारे मखानों को हम डाल देंगे और इसको अच्छे से हम बॉईल कर लेंगे। पाँच से सात मिनट के लिए हमें लो फ्लेम में अच्छे से बॉईल कर लेना है। अब इसमें हम कुछ काजू भी ऐड कर देंगे, इससे टेस्ट और अच्छा आ जाएगा। आप चाहें तो ऐड करिए, नहीं चाहते हैं तो मत ऐड करिए। केवल मखाने की भी सब्ज़ी आप बना सकते हैं। अब इसको हल्का सा हम पकाएंगे।
ये देखिए, बहुत ही टेस्टी लगती है ये सब्ज़ी, खाने में भी बहुत टेस्टी लगती है। इसमें थोड़ी सी कस्तूरी मेथी ऐड कर देंगे जिससे और दुगना टेस्ट बढ़ जाएगा। इसको हल्का सा हम चला देंगे और अब हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और इसको एक बाउल में निकालेंगे। देखिए ऐसी ग्रेवी हो चुकी है। अब इसको हम बंद कर देंगे गैस का फ्लेम। इसको एक बाउल में हमें निकाल लेना है। ये देखिए हमने बाउल में निकाल लिया है। इसको आपको हम सर्व करके भी दिखाते हैं। खाने में बहुत टेस्टी लगती है। ये देखिए कितनी अच्छी हमारी सब्जी बनकर रेडी हुई है। इसकी ग्रेवी भी ना गाढ़ी है ना ही पतली है। ये आप सब्जी बनाएंगे तो आप पनीर खाना भूल जाएंगे, इतनी टेस्टी ये सब्जी लगती है। बहुत ही स्वादिष्ट सब्जी हमारी बनकर रेडी हुई है। ये देखिए कितनी अच्छी हमारी सब्जी बनकर रेडी हुई है। ऐसे ही वीडियो देखने के लिए चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं नए अपडेट पाने के लिए। Thank you.